और रिकॉर्ड तो करते हीं आप लोग बनिया सा रिकॉर्ड करके ग्री मंतरी को सुना दीजिएगा साहेब हर चीज का एक मंतर नहीं होता है बीजेपी चाहती है कि हर नेता पे एक ही जंतर का इस्तेमाल कर ले तो मैं भाजपाईयों को कहना चाहता हूँ रे भाजपावा लो ये राहूल गांधी हैं इंद्रा गांधी के परिवार से आते हैं राजीव गांधी के बेटा हैं आतंकवादी से नहीं डरे तुम तो वैसे भी माफी मागने वाले लोग हो भाई तुमसे क्या डरेंगे यार ED ED से डर नहीं लगता है ED से हम अपने नेता को नहीं बचाना चाहते हैं हम बस इस देश की जंता को बताना चाहते हैं कि ED इनके घर पे आया क्यूं है ED इनके घर पे इसलिए आया है कि मोदी जी को कोई साधू बता दिया है कि विपक्च के सारे नेताओं पे एक ही कैपसूल इस्तेमाल किजिए एक कैपसूल सबके उपर बड़ावर लागू नहीं होता है सब धान 22 पसेरी नहीं होता है इनको लगता है कि एक बार ED भेज देंगे तो कॉंग्रेस पार्टी डर जाएगी कॉंग्रेस के कारकरता डर जाएंगे और चूप होकर के बैठ जाएंगे कि देखो देखो इसके नेता के उपर ED आ गया है तो कारकरता को कौन पूछता है कॉंग्रेस पार्टी के अंदर इस बात क्या जज़वा है कि अगर हम देश को अंग्रेजों से आजाद करा सकते हैं तो इस देश को हम अंग्रेजों के चापलूसों से भी मुक्त कराएंगे इस बात को याद रखिएगा इस बात को याद रखिएगा कि आपने देश के साथ जो खिलवार किया है उस खिलवार के खिलाफ हैं हम उस खिलवार के खिलाफ क्यों हैं हम कि आपने इस देश को सपना दिखा करके आपने इस देश के लोगों को उम्मीद जगा करके उनके साथ धोखा किया है ये हम नहीं बोले थे सुस सिरी-सिरी 108 सिरी माननिया पठानमंतरी जी बोले थे कि हर साल 2 करोन नौकरी दी जाएगी क्या मीडिया भीले मोदी जी बोले थे न? कि हम बोले थे अरे बोलिये न महराज आपको भी बोलना परेगा तो पूराइगा हमको कोई दिक्कत नहीं है लेकिन बारी सब की आएगी इस बात को याद रखिएगा कहे थे न मोदी जी कि हर साल दो करोर रोजगार देंगे बोले ते कि नहीं बोले थे अरे बोलिये न आप कॉंग्रस के कार करता है भाजपा के थोड़े हैं कर डर जाएंग जी के style में पूछूं क्या आया क्या अब नया जुमला आया है अब नया जुमला आया है कि हम अगनी पथ ले करके आये हैं एक भाजपा का निता इमानदार है कैलास विजय बर्गिया को धन्यवाद देना चाहिए कम से कम उसने इस देश के नोजवानों की संका दूर कर दी उ भाजपा की नई योजना है तैयार भाजपा ओफिस में सभी नोजवान बनेंगे चोकीदार यही योजना है ना लेकिन मैं कहता हूँ विजय बर्गिया जी आपका बेटा बल्ला भूद बढ़िया चलाता है अपसवत पर बैट चला रहा था उसको बीजपी ओफिस में क्य अफिस में सिकुरिटी गाड हाइरे हिपोक्रेसी इसी को हिपोक्रेसी कहते हैं ना और बैमानी किसको कहते हैं देश की जनता को लगा कि जब मोदी जी बोल रहे हैं तो सची बोलेंगे मोदी जी की हर बात को मान लिया देश के लोगोंने मोदी जी ने कहा दीपक जलाओ तो देश ने दीपक जलाया मोदी जी ने कहा बत्ती बुझाओ तो देश ने बत्ती बुझाया मोदी जी ने कहा थाली बजाओ तो देश ने थाली बजाया सब कुछ किया इस देश ने ले इस परिस्थिती पे मुखड हो करके हमारे नेताब बोलते हैं इस बात का हमको गर्भ है कि सरकार के सामने बिना जुके कोई लरता है और करके तो उसका नाम राहुल गांधी है उसको डराना चाहते हैं उसको डराना चाहते हैं उसको जुकाना चाहते हैं अरे आप कहते हैं मोदी जी मैं भी चोगीदार मोदी जी के समर्थन में लोग कहते हैं मैं भी चोगीदार ये चोगीदार नहीं है ये देश के ठेकेदार है और ये देश के ठेकेदार कैसे हैं क्योंकि इस देश के लोगों का उनके भविश को ये ठेके पे कर देना चाहते है ये जो अगनीपत्य योजना है इसकी मोटी मोटी बात आप समझ लीजिए मैं बड़े ध्यान से सारा प्रेस कॉन्फरेंस सुन रहा हूँ प्रेस कॉन्फरेंस में सरकार जिलेवी की तरह गोल गोल कर रही है हर चीज को सब कुछ बोल रही है सब फाइदा गिना रही है हो सकता है कि कोई भाजपा का मंत्री ये भी आकर के कह दे कि अगनीपत्य योजना में सामिल होने के बाद आपका बाल नहीं गिडेगा जिस तरीके से उसके फाइदे गिनाये जा रहे हैं लेकिन असली बात नहीं बताया जा रहा है एक सिंपल सवाल है सरकार को इस बात का जवाब देश के नौजवानों को देना चाहिए क्या सिंपल सवाल है कि जो भरतियां हो रही थी वो भरती होगी की नहीं होगी सवाल नमबर एक सिंपल बात है पहले आर्मी में हर साल 75,000 कम से कम लोग बहाल होते थे बाद में बीजेपी ने इसको घटा करके 50,000 कर दिया और पिछले दो साल में अब तीसरा साल है 50,000 लोगों को भी की भरती नहीं की गई बहाना क्या दिया गया बहाना दिया गया कि कोडोना था इसलिए भरती नहीं किये हाई मोदी जी कोडोना था तो चुनाव लर लिए बंगाल में जाकर के दीदी ओ दीदी कर लिए सब जगा चुना हो गया उत्तर प्रदेश का चुना हो गया बुल्डोजर बाबा आ गए लेकिन आर्मी की भरती नहीं हुई ये बैमानी है कि नहीं है रोजगार देने में कोडोना है अचुनाव लरने में कोडोना नहीं है और अगर आप बैकलोग को देखेंगे पचास हजार को अगर माल ले तब भी डेढ़ लाख बहाली होनी चाहिए थी डेढ़ लाख ये बहाली नहीं कर रहे हैं डेढ़ लाख बहाली ये करेंगे कि नहीं करेंगे इसको ये नहीं बता रहे हैं उपर से ये एक नया योजना लेकर के आ गए है तो एक छोटा सा कहानी हमको याद आ रहा है बच्चा बहुत जोर जोर से रो रहा था कहां मम्मी दूध पिला दो दूध पिला दो मम्मी उसको उठा करके अल्मीरा पे बिठा दी बच्चा मम्मी को यह नहीं कहता है मम्मी दूध पिला दो बच्चा चिला चिला करके कह रहा है कि मम्मी अलवीरा से नीचे उतार दो नीचे उतार दो लोग मांग रहे थे हर साल दो करोर नौकरी इन्होंने हर साल दो करोर नौकरी नहीं दी उपर से एक नया योजना लेकर के आ गए है पूरा का पूरा भाजबा के तंत्र को उसमें लगा दिये हैं कि आप बताईए कि अगनी पच्च के क्या फाइदे हैं अरे सिंपल सी बात है बिहार में एक कहावत है नहाया हुआ सरीर और खाया हुआ सरीर नहीं छुपता है जो चीज अच्छी होती है उसका फाइदा बताने का जरूरत नहीं होता है जो चीज में कोई खड़ावी होती है उसका खड़ावी छुपा करके आपके घर पे कोई समान बेचने के लिए आता होगा तो उस समान का सब कुछ अच्छा अच्छा ही बताता होगा आप टेन में जब जाते होंगे बस में जाते होंगे तो जब जूसर बेचने वाला आता है तो एक संतरा से आपको एक गिलास जूस निकाल करके दिखाता है और वही जूसर जब आप घर पे ले करके जाईएगा तो आधा गिलास जूस भी आपको आपके घर में नहीं निकलेगा ये जो बेचने की मानसिक्ता होती है इस बेचने की मानसिक्ता के खिलाफ है ये सत्यागरह दो लोगों के बीच में है जावेद अख्तर ने लिखा है एक हमारी एक और उनकी मुल्क में है आवाजे दो दो आवाज है एक वो आवाज है जो इस देश को बेचना चाहता है वो देश के सरकार में बैठे हुए है एक वो आवाज है जो देश को बचाना चाहता है वो सरकों पे खड़ा है वो जंतर मंतर पे बैठा हुआ है वो सत्यागरह कर रहा है और ये सत्यागरह हम इसलिए कर रहे हैं कि सरकार के जूट को हम समझ रहे हैं जूट क्या है इनका जूट है कि ये लोग पर्मानेंट बहाली को बंद करने जा रहे हैं पर्मानेंट बहालिया देश को समझा रहे हैं जब भी देश में कोई ठेका करन किया जाता है तो सिर्फ उसका फाइदा ही फाइदा बताया जाता है जब भी देश की कोई सार्वजनिक संपत्ती बेची जाती है तो उसका फाइदा ही फाइदा बताया जाता है लेकिन इस बात को याद रखिएगा कि देश में अगर सारी सार्वजनिक संपत्तियों को बेच दिया गया तो देश का क्या होगा एक बार आप इस बात पर विचार कीजिएगा कि अगर एर इंडिया नहीं रहेगा अगर नहीं होगा Air India तो क्या करेंगे जोति राधित सिंधिया समझना है कि नहीं समझना है आप हमको बताईए कि सरकारी रेलवे नहीं होना चाहिए सरकारी पियेसेनल नहीं होना चाहिए इनके हिसाब से सेना में नियमित नौकरी नहीं होनी चाहिए जब सब कुछ सरकारी नहीं होना चाहिए तो सरकारी परधान मंत्री लेकर के ढोल बजाएंगे फिर सरकारी परधान मंत्री भी क्यों होना चाहिए सरकारी संसद भी क्यों होना चाहिए देश का मतलब होता है देश की राष्ट्रिय संपत्ती देश का मतलब होता है देश की राष्ट्रिय सेना देश का मतलब होता है देश के लोगों का सम्मान इसलिए मैं आप तमाम लोगों से यागरह करने के लिए आया हूँ कॉंग्रेस पार्टी की लडाई सिर्फ अपने नेता को बचाने की लडाई नहीं है कॉंग्रेस पार्टी की लडाई इस देश को बचाने की लडाई है वो देश जिस देश को गांधी ने बनाया है जिस देश को नहरू मौला नाबूल कलाम आजाद ने बनाया है उस देश को बचाने की लडाई है कॉंग्रेस पार्टी को लेकर के भाजपा लगातार परचार करती है कि अगर कॉंग्रेस किसी चीज का विरोध कर रहा है तो सही होगा तो आप बताइए हम भाजपा का विरोध करते हैं देश के संबिधान का समर्थन करते हैं और उस संबिधान को हमने बनाया है कॉंग्रेस पार्टी ने बनाया है, इसलिए एक कहावत कही जाती है, जाके पैर न फटे बिवाई, वो का जाने पीड पड़ाई, जो पार्टी देश को आजादी दिलाई है, वही पार्टी इस देश की आजादी की रक्षा कर सकती है, इसी आसा और उम्मीद के साथ, कि सत्याग्रह के रास्टे पर चलेगे, जूट को हराएंगे, जूट पर सच भारी है, सत्याग्रह जारी है, यह सत्याग्रह जारी रहेगा, बहुत बहुत शुकριा, बहुत बहुत धन्यवादी